विविदाओं और रहस्यों से घीरा हमारा दीश भारत यहां कई ऐसी जगें या इमारती हैं जिनके भीतर बहुत से रहस्य कैद हैं कुछ रहस्य हमारे पौराने के तिहास से जुड़े हैं तो कुछ ऐसे भी हैं जो कई सालों बाद आज भी दहश्यत का सबन बने हुए हैं आप विश्वास करते हो या नहीं सुना तो आपने कई बार होगा कि भारत में कई ऐसे इस्थान हैं जिने हौंटेड माना जाता है मद्ध प्रदेश शोनपुर शहर के करीब 20 किलो मीटर दूर तांतरिक बावडी जो कि 250 साल पुराने महल के भीतर गड़ी हुई है ततकालीन राजा गिर्धर सिंग गौड ने अपने शासनकाल के दोरान ऐसी आठ बावडियां तयार करवाई थी जिनमें से इस बावडी को तांतरिक बावडी के नाम से जाना जाता है जैसे ही हमारे यहां क्यूदंतियों बहुत तेजी से बनती हैं और फैलती हैं कुछ ऐसे ही क्यूदंती इस बावडी के साथ भी जुड़ी हुई है ऐसी मानता रही है कि इस बावडी पर एक नाराज तांतरिक ने जादू टोना कर दिया था जिसकी बज़े से जो भी लोग इस बावड़ी का पानी पीते थे उनके बीच में बिवात पन अपने लगता था जब ऐसी बारदाते राज परिवार के लोगों के साथ घटित होने लगी तो इस बावड़ी को बंद करने का फैंसला ले लिया गया यह इस्थान स् के ब्रिक्ष को अपने जादू से तोड़ दिया तो दूफरे ने अपने जादू से उस पेंड को जोड़ दिखाया लेकिन पेंड के दो हिस्सों के भी थोड़ा अंतर आ रहा था यह पेंड कई साल तक जसका तस खड़ा भी रहा था जैसे वो इस जगए का नाम हीरापुर था लेकिन लोग इसे गिर्धरपुर के नाम से जानते हैं जो आज खुझ अपने दुरदश्या देख रहा है महल के आसपास जाड़ियां उगने लगी है महल के बाहर जो मंदिर है वो पूरी तरह से उजड़ गया SPN 9 Newsroom से अभिशेक की रेपोर्ट